नमस्कार दोस्तों मैं सुजीत कुमार सिंग आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस यूटूब वियर टिक्टोरियल में जहां हम सीखते हैं मारे इस रिपूर्ट अटोमेशन तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक कोश्चन के ऊपर हमारे एक वीडियो पे जो है एसे सरीविसिस की कमड़ी किसी एंपलोई ने मुझसे पूछा है कि सर हाइकन क्रियेट था सियर नंबर अप दे पिवट टेबर तो चलिए इसी कोश्चन पर हम जबाब देते हैं और आप लोगों से रिक्वेस्ट आप लोगों के बास कोई डाउट या कोश्चन है तो आप म कमेंट्स आते रहते हैं सारे कमेंट को अरे टाइम देखना तो शाइन पहले पूछा था तो अब आहाँ जबाब दे रहा हूं और दूसरी चीज इसमें और भी होती है कि मेरी और लेडी क्लासेज होती है जी हां मैं 14 गंटे की क्लासेज लाइव क्लासेज जूम के थूँ लेता हूं तो लाइब क्लासेज लेने के बाद टाइम कम बजता है इन सब की कोशन पर जवाब देते हूं लेकि आपने वाटसप से पूछा तो मैं आपको कोशन वाटसप पर रिप्लाई कर दूँगा या आपके सवाल अगर बहुत अच्छे हुए तो इसके लिए हम आप आपको वीडियोज बना देते हैं तो चली जैसे बात करते हैं यहां पर क्या कोशन पूछा है उस पर बढ़ते हैं तो उनका कोशन यह है कि जैसे कि मैंने यहां पर नेम लिखा और जन्वरी लगाया पिबट में वह चाहिए कि इसके आगे एक सिरियल नंबर एड़ वजा ह पर नहीं है लेकिन जरूरत है तो हमें करना पड़ेगा कैसे करेंगे चली इसका हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम किसी और सीट पर आईसी सीट पर हम अपने जिसके सिरियल नंबर आड़ करना जो रोम फिल में रखेंगे उसको लेते हैं और यहां डेटा में रिमूव लिखके मिने ड्राइक कर दिया और यहां भी मैंने सिरियल नंबर का कॉलम दिया और वी लुक अप लगा या फिर एकस लुक भी लगा सकते हैं एकस लगा लगा जोगा लगा तो कि कि हमने इसको सेलेक्ट किया कॉमा तू कॉमा कि यहां पर कॉमा देना चाहिए है अब मैं इसको नीचे के तरफ ट्रैक करूंगा मैंने क्या किया एक एक बिन मैं आप लोगों को जूम करके दिखा देता हूं कि मैंने क्या फॉर्मा लगाया है तो मैंने यहां पर फॉर्मा लगाया है वी लुक अप का फॉर्मुला और यहां से हमने वैलो को लुक अप कर लिया हूँ तो VLOOKUP का formula हमने हाँ पर apply किया है इससे क्या हुआ कि हर किसी को इसका एक unique ID मिल गया जी हाँ, एक हर नाम को एक ID मिल गया अब sequence number याँ, sequence कर लिए, sequence मिल गया हम इसको paste asj value करके हमने क्या किया formula remove कर दिया अब मैं इसके उपर pivot लगाता हूँ pivot में मैं सबसे पहले serial number को रखूँगा उसके बाद मैं name को रखूँगा और उसके बाद मैं जिसका समचाई हो समखूँगा इस तरह से आया, तो इसमें right click कीजिए pivot table options और इसमें आपको दिखेगा display और display में classical pivot table layout classical pivot table layout पे चले जाए and okay फिर राइट क्लिक कीजिए और यहां से सब टोटल को रिमूव कर देजिए और इस तरह का button आ रहा है प्लस मैनस का तो जैसे पे क्लिक करेंगे ऊपर pivot table analyze का option आएगा उसी में देखे प्लस मैनस बटन आप हटा देजिए ति आपके हिसाब से आ गया है serial numbers, name and यहां पे totals लेकिन यह हमेशा fulfill नहीं होगा कोई कि इसके लिए data में edit करना पड़ेगा लेकिन हमने इसको अपनी हिसाब से कर दिया हो सकता है आपको एक benefit लगे आप ऐसा कर पाए तक कुछी कोई और दूसरा तरीका मुझे नहीं मिला है अभी तक अगर कोई दूसरा तरीका मिलता है तो मैं जरूर आप लोगों को बताऊंगा तक मिले वीडियो ऐसे देखते रहें अच्छा लगे तो like किजिए share किजिए और मेरे साथ अगर आप live class join करना चाहते हैं तो iptindia.com पे जाए demo class का form पड़े और हमारे साथ live class से join कर सकते हैं हमारे वीडियो पेंड्राइब भी purchase कर सकते हैं इन सबों के लिए मेरे website iptindia.com पे चले जाएं कोई डाउट हो question हो तो मुझे call कीजिए अगर मेरा call ना लगे तो whatsapp कीजिए तैंक यू